ओडिशा में मोदी के तौर पर मशूर केंद्री राज्यमंत्री प्रताप सारंगी अपनी साधगी के लिए जाने जाते हैं वे बीजेपी के टिकट पर ओडिशा से लोगसभाचनाव जीत का सदन में पहुँचे हैं सोशल मीडिया में प्रताब सारंगी को ओडिशा का मूदी के नाम से ही जाना जाता है इस बार ओडिशा में बीजेपी ने आट सीटों पर जीत दर्स की है सारंगी साइकल से चलते हैं और किसी को भी जब जरुवत होती है तो उसकी मदद के लिए सबसे आगे रहते हैं ओडिशा के नेलगिरी में गरीब परिवार में जन्मे 65 साल के प्रताब चंदर सारंगी ने शादी नहीं की है समाज को ही अपना परिवार मानने वाले सारंगी अध्यातम से जुड़े हुए हैं उन्होंने नेलगिरी के फकीर कॉलेज से ग्रेजुएशन किया हाला कि लोगसबा का सदस्य बनने से पहले 2004 और 2009 में नेलगिरी से विधायक भी रहे हाला कि 2014 के लोगसबा चुनाओं में वो बीजडी के रबिंद्र जैना से हार गए थे लेकिन इस बार उन्हें पार्टी ने फिर टिकट दिया और वो जीतने में कामियाब रहे इस बार लोगसबा चुनाओं में उन्होंने बीजडी के करोड़ पती उमीदवार रबिंद्र जैना को करीब 13,000 वोटों से हराया वो पियम मोदी की तरह साधा जीवन जीना पसंद करते हैं और मोदी की तरह बच्पन से आध्यात्मी थे जिस तरह से पियम मोदी भी साधू बनना चाहते हैं सारंगी भी साधू बनने के लिए कई बार रामकृष्ण मठ भी गए हैं लेकिन मठ ने उन्हें शिक्षा देने से मना कर दिया क्योंकि उनकी माता जिंदा थी और मठ ने उनसे अपनी माँ की सेवा करने को कहा सारंगी ने अपनी महनत से पालासोर और मयूर भंच के आदिवासी इलाके में कई स्कूल खोले विधायक बनने के बाद भी साधू चलाने वाले प्रताप सारंगी समाज सेवा को सर्वो परिमानते हैं